नमस्कार आप देख रहे हैं GGS News 24 आप देख रहे हैं जोनपूर की खबरें अविद्ध्या मुद्देपर जैसे ही कोट के फैसले आए उसके बाद हट कौम में खुसियों का लाहर बना हुआ है जी यहां जोनपूर की हम यह खबर इसलिए आपको दिखा रहे हैं क्योंकि जोनपूर की जिला अधिकारी दिनेश कुमार स्चिंग और पुलिस अधिचक रवी संकर छवी ने जिस तरह से सुरच्छा व्यूस्ता की जिम्यदारी अपने कंधों पर उफाते हुए छेत्र का भ्रमण किया ये बात देखकर बड़े कावले तारीफ है कि क्यों इस सुरच्छा व्योस्ता की जिम्यदारी जिस तरा से होने ही चाहिए जिले में पूरी उसी तरा से जिलाधिकारी और पुलिस सर्दिशक ने बड़े सुजबोषे साथ पूरे छेत्र में माहौल सुरच्छित बनाये रखे हुए हैं यह खबर हमारे वीरोचीफ देपक कुमार विश कर्मा जी की रिपोर्ट हम दिखा रहे हैं जोनपूर से देपक से बाचीत में पता चला कि और के फैसले आने के बाद हर तरफ खुश्याली का महौल बना हुआ है चायवा मुस्लिम वर्फों या हिंदू सभी भाईचारी के साथ खुश्याली से प्रसाशन के सयोग में अपना आद बढ़ा रहे हैं जी हाँ प्रसाशन भी यही चीज समधारिक कोशिश कर रहा है आईए जरेकते हैं प्रसाशन क्या कहता है पूलिस आदिश्चक जोनपूर ने कभी संकर शरबी ने बढ़ाया कि सांती व्यवस्ता हर जगा बनी हुई है वहीं कि लादिकारी जोनपूर दिनेश कुमाश शिंग ने भी कार कि हम लोग हर तरह से जो सुरच्छा बेश्चा बनाए रखने के लिए कारी कर रहे हैं और हर जगा सुरच्छा बेश्चा बनी हुई है वोट के फैसले के बाद हर जगा खुसी का लाहर है अब बने रहे जीजेश ने 24 के साथ अब बुली हुई है लोग अपने अपने काम से लगे हुई है और हम लोग सतर्था अपनी परता है